सरकारी कामकाज में वाटसेब के उपयोग पर केंद सरकार ने लगाई रोग जी हां दोस्तों यदि आप भी सरकारी कामकाज के दौरान वाटसेब का उपयोग करते हैं तो यह ख़बर आपको जरूर देखनी चाहिए क्योंकि केंद सरकार ने वाटसेब के उपयोग को लेकर यहां पर जारी किये जिसके बारे पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी दोस्तों वीडियो मागे बढ़ने से पहले किन सरकार के इस कदम के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बता है तो ख़बर के अमसार गोपनिये सुचनाओं के ली बनाय रखने के लिए सरकार ने यह नए दिशान निर्देश जारी किये हैं यह दिशान निर्देश कोपिया एजन्सियों ने मौझूदा व्यवस्ता की खामियों की समिक्षा के बाद तयार किये हैं यह दिशान निर्देश ऐसे समय में जारी किये गये हैं जब गोपनिये सुचनाव की लीक होने से रोकने के लिए इस्तापित राश्टिय संचार दिशान निर्देसों वर सरकारी दिशान निर्देसों के लगातार उलंगन के मामले सामने आ रहे थे सुत्रों के मताबिक नए संचार दिशान निर्देसों में सबी सरकारी अधिकारियों से कहा गया है कि वो गोपनिय सुचनाओ को WhatsApp, Telegram, इत्यादी पर साजार नहीं करें, इन एप के सर्वर को विदिस में निजी कंपनियों द्वारा नेंतरित किया जाता है, ऐसे में गोपनिय सुचनाओ का बारत विदोर विरोधी तत्वों द्वारा दुर्पियो किया जा सकता है, संसोधित दिसा निर्दिसों में ये भी कहा गया है कि घर से काम करने यानि वर्क फ्रॉम होम के दौरान अधिकारी समवाद के लिए सिर्फ यी ओपिस एप्लिकेशन का ही उप्योप करें, घरेली सेट अप के जरिए गोपनिय सुचनाओ को भी साजा नहीं करें, गरेलु सिस्टम नेशनल इन्फोरमेटिक्स सेंटर निके एनाइसी के वर्च्वल प्राइवेट नेटवर्क के जरिए ओपिस के नेटवर्क से जुड़े होने चाहिए, इसके अलावा ये भी कहा गया कि मोबाइल पर गोपनिय सुचनाओ से इस्टोर नहीं करें करे इन गटना करम से जुड़े एक अधिकारी ने अपना नाम में गुप्त रखते हुए कहा कि सरकारी अधिकारीों को अपने मोबाइल फोन में भी वर्गिक्रत या गोपनिय सुचनाओं से इस्टोर करने से मना किया गया है, इन सुचनाओं को मोबाइल एप के जरिए साजा क करने से भी मना किया गया है, क्योंकि इन एप के सर्वर नेजी कंपनियों के हातों में होते हैं और इसे देश की सुरक्षा के लिए गंबीर खत्रा पैदा हो सकता है, और इसके अलावा गूगल मीट और जूम का इस्तिमाल करने की भी मनाई की गई है, वर्च्वल बैटों क के उप करनों का अनिवारिय पासवर्ट के साथ उप्योग करने के सला दी गई है, और इसके अलावा एलेकसा हॉम पाड के उप्योग पर भी रोक लगा दी गई है, तो आधिकारियों ने गूपनिय सुरक्षा संबंदी मुद्दों पर होने वाली बैठकों में स्मार्ट फ यह बेहद मैथपून फैसला लिया गया है और किसी भी जो एप है उसका उप्योग करने के लिए मना कर दिया गया है, निकि सरकारी कामकाजम है जो भी प्रैवेट एप है उन्साभी का इस्तिमार करने पर रोक लगा दी गई है, तो यह एक बेहद मैथपून कदम उठाया गया किन सरकार के इस कदम के बारे में आपकी राय कमेंट फॉक्स में लिकर जरूर बताए, इस वीडियो को लायक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकम प्रैस कर दे, और एक लेटस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए